नमस्कार, कार्यक्रम Afsarnama में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और Afsarnama में आज हमारे साथ अखिल भारतीय सेवा, भारतीय प्रशासनिक सेवा के एक ऐसे सेवानिवृत्त अधिकारी हैं जिनकी पर्सनैलिटी में मैं व्यक्तिगत तौर पर मानता हूँ कि इतने रंग हैं और इतनी सारी चीज़ें हैं जो सीखी जा सकती हैं। इसलिए नहीं कि वो एक देश की सर्वश्रेष्ठ सेवा से आने वाले अधिकारी रहे हैं और उन्होंने मध्य प्रदेश के प्रशासनिक मुखिया यानी चीफ सेक्रेटरी की कमान भी संभाली है और वर्तमान में भी वो एक महत्वपूर्ण पद पे हैं, राज्य निर्वाचन आयुक्त की वो जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। लेकिन अगर मैं उनके व्यक्तित्व की बात करूँ, एक एनर्जी जो शायद 22 साल में उनके भीतर देखी गई, वो आज भी उनके साथ चल रही है। और इसकी वजह शायद ये लगती है कि उन्होंने जीवन के हर क्षण का पूरा आनंद लेने की कोशिश की है और जिन प्रतिबद्धताओं और मूल्यों के साथ वो आगे बढ़ते रहे हैं, मैं ऐसा भी सोचता हूँ कि शायद उनको लेकर उन्होंने न कभी द्वंद्व का सामना किया और न कभी शायद इस तरह से वो सामने आए, क्योंकि द्वंद्व तब पैदा होता है जब आप समझौतावादी होते हैं, आप अपनी मान्यताओं से अलग हटते हैं। आज भी उनमें 22 साल के एक युवा की एनर्जी है और ये मैं नहीं कहता हूँ, ये उनके जूनियर्स कहते हैं, ये उनके सीनियर्स भी कहते हैं और ये उनके साथ काम कर चुके जो पॉलिटिशियन हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश के हों या छत्तीसगढ़ के हों, वो भी ये बात कहते हैं। तो मुलाकात करिए राज्य निर्वाचन आयुक्त और 1978 बैच के आईएएस अधिकारी रहे आर परशुराम जी से। बहुत स्वागत करता हूं परशुराम जी आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे आपके बीच आज जाने में बड़ा हर्ष है कि ऐसा मौका मुझे आपसे बातचीत करने का मिला और आपने मेरी तारीफ में बहुत सारी बातें कह दी, इनमें से इनको काफ़ी डाइल्यूट करने की ज़रूरत है, but thank you सो मच.
जी। जी। <laughs> ये आपकी विनम्रता है और सर मैं फिर सैल्यूट करूँगा उस विनम्रता को। पहले तो मैं आपकी पर्सनैलिटी के, मैं, मैं बचपन के आर परशुराम जी को पकड़ना चाहूँगा। तमिल भाषी, दक्षिण भारतीय, पारंपरिक मूल्य, मान्यताएँ, बचपन से ही क्या ये सहज जो तत्व था, एक बड़ी हमने आपके भीतर एनर्जी देखी, आपका हास्य बोध बहुत तगड़ा है, आप हमेशा हंसने हंसाने का कोई ना कोई मौका ढूंढ लेते हैं, मीटिंग्स हो, पत्रकारों से बातचीत हो, बचपन से ये स्वभाव शायद आपके साथ कैरी होता रहा?
जी हाँ, बचपन बड़ा अच्छा बीता और मैं समझता हूँ उसका असर मुझ पर भी पड़ा। परिवार में भी पेरेंट्स का, माता-पिता का बड़ा अच्छा सपोर्ट रहा, शिक्षा भी अच्छी हुई, स्कूलों का वातावरण बड़ा अच्छा रहा। तो मैं समझता हूँ ये सारा कुछ अगर कुछ है और कुछ अच्छा ही अपने में है तो, और लोगों को भी अगर वो अच्छी लगती है तो इसका श्रेय साथ में जो लोग थे, जिनका सर पे हाथ था या जिनके साथ मिले जुले बैठे, उनका भी बहुत बड़ा सहयोग रहा। तो मैं समझता हूँ कि जी हाँ, बिल्कुल सही है। परिवार मेरा, हम लोग तमिल भाषी ज़रूर हैं, लेकिन मैं ज़रा तमिल भाषी मध्य प्रदेशी हूँ <laughs> क्योंकि मेरा जन्म भी यहीं हुआ और यहीं पला बढ़ा। तो घर में तो हम लोग तमिल बोलते हैं, लेकिन तो लोग मुझसे पूछते हैं कि, कि आपकी कौन सी मातृभाषा है, तो मातृभाषा तमिल है, लेकिन आपकी फर्स्ट लैंग्वेज कौन सी है, पहली भाषा, तो वो हिंदी है, वो तमिल नहीं है। तो ये इतना फ़र्क तो है।
हाँ, हाँ।
और वो, वो मैं समझता हूँ उसका भी एक असर पड़ा कि मध्य प्रदेश की संस्कृति से, मध्य प्रदेश के लोगों से बचपन से ही घुल घुल मिलने का मौका मिला और तरह तरह के लोगों से न, न केवल मिले लेकिन मध्य प्रदेश में लगभग और छत्तीसगढ़ जिसका नाम आपने लिया छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश एक ही थे हमारे लगभग हमारे समस्त जीवन काल में पिछले ये सत्रह वर्ष छोड़ करके।
जी।
तो उस सर उस दौरान मध्य प्रदेश का कोई भी शायद भाग नहीं छूटा जहाँ मैं या मेरे खुद की सरकारी पोस्टिंग में या मेरे पिताजी की पोस्टिंग में हम लोग नहीं रहे हों। तो वो भी एक बात सामने रही।
तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ढेर सारी सुखद स्मृतियाँ, और यही वजह है कि आपकी हिंदी जो है वो उतनी ही सशक्त है जितनी कि एक हिंदी भाषी राज्य में रहने वाले व्यक्ति की, क्योंकि मैंने बड़ी फ्लुएंसी देखी है आपकी भाषा में, बहुत सहज रूप से, और आपने बहुत सुंदर शब्द गढ़ा है इसीलिए कि मैं एक हिंदी भाषी तमिलियन हूँ, इस इस तरह की बात जो आप कहते हैं।
हाँ।
जी, मैं बात करूँ अगर आपके बचपन की, तो पिताजी शायद टेक्निकल सर्विसेज से रहे।
जी हाँ बिल्कुल सही। हाँ मेरे पिताजी मध्य प्रदेश विद्युत मंडल में इंजीनियर रहे और वहीं से रिटायर हुए जी।
ये अखिल भारतीय सेवा में आने का विचार, जब आप कॉलेज एजुकेशन आप कंप्लीट कर रहे थे, आपका भी इंजीनियरिंग का बैकग्राउंड रहा है, कहाँ से ये मन में बात आई, ये ये अभिरुचि आपकी कैसे, कुछ देखकर किसी ने प्रेरित किया?
देखिए दो प्रेरणा जो होती है वो उसके स्रोत कई होते हैं और कुछ उनमें से इनडायरेक्टली भी आप पर असर कर रहे होते हैं। तो मध्य प्रदेश में रहते रहते कहीं ना कहीं तो वो बात रही होगी मेरे मन में। लेकिन उस दौरान जब कॉलेज में पढ़ते थे मेरा नहीं ख्याल है कि मेरे मन में ये बात कभी आई भी कि मैंने अखिल भारतीय सेवा में जाना, बल्कि मैंने जाकर के एक कंपनी में ही नौकरी करी बम्बई में। और लेकिन वहाँ पर काम करते करते मुझे लगा कि कुछ मुझे शायद ये नहीं करना चाहता हूँ मैं। तो फिर प्रश्न उठा कि क्या करना चाहते हैं। अब उस ज़माने में जो यूपीएससी की परीक्षा होती थी उसमें इंजीनियरिंग विषय नहीं होते थे, तो एक साहस भी करना पड़ता था कि कि पढ़ें उसको नए विषयों को लेकर के।
जी।
लेकिन ये ज़रूर तय किया था कि जो काम कर रहे हैं वो शायद नहीं करना चाहेंगे और तब इसकी तरफ आकर्षण बढ़ने लगा। मेरे परिवार में मध्य प्रदेश में ही मेरे मामा आईपीएस अधिकारी रहे हैं और वो आईपीएस के सबसे पहले बैच के 1948 बैच के अधिकारी रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो मन में ये रहता था कि सरकारी नौकरियाँ भी अच्छी होती हैं। पिताजी तो थे ही, लेकिन वो विद्युत मंडल में थे, तो क्यों ना ऑल इंडिया सर्विसेज की तरफ भी देखा जाए। और यद्यपि मामा मेरे उन्नीस सौ छियासठ में मध्य प्रदेश से एक बार दिल्ली जब गए तो वो B S F C R P F में रहते, फिर वहीं से रिटायर हुए, डीजी थे सीआरपीएफ के। तो मध्य प्रदेश में तो नहीं थे, लेकिन एक घर का असर तो था ही। और एक जाने माने पुलिस अधिकारी थे तो उसका भी एक प्रभाव रहता था, क्योंकि हमारे घर में हमारी माँ विशेष करके सभी बच्चों को उनको उनके उनका उल्लेख ज़रूर करती थी प्रेरणा के रूप में। <laughs> तो फिर उसके बाद में मैंने वहाँ से नौकरी छोड़ी, और तभी उस दौरान मेरा बैंक में सिलेक्शन हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में प्रोबेशनरी ऑफिसर, और उन्होंने नियुक्ति भी मुझे भोपाल में दे दी। तो मैंने सोचा कि ये अच्छा मैं बैंकर दोस्त मेरे बहुत खुश नहीं होंगे इस बात से कि ये मैंने कहीं इसको स्टेपिंग स्टोन के रूप में तो नहीं इस्तेमाल कर लिया।
जी जी जी।
हालाँकि मैं बैंक में बहुत सीरियसली गया था, सीरियसली काम भी किया। ये अपनी न्यू मार्केट की मेन ब्रांच टीटी नगर जो आजकल कहलाती है, उसी में मेरी पोस्टिंग थी और बहुत ही मेहनत से वहाँ काम किया। वहाँ रहते हुए फिर मैंने ये परीक्षा फिर दी यूपीएससी की, और उसमें जब रिज़ल्ट आया सतहत्तर में, छिहत्तर में मैंने बैंक ज्वाइन किया, सतहत्तर की गर्मियों में और सर्दियों में ये परीक्षा हुई और अठहत्तर में यहाँ आ गया।
जी। यहाँ आ गए थे।
तो उस तरह से फिर और मध्य प्रदेश कार्डर मिल गया तो मध्य प्रदेश आ गए।
इस तरह से जी।
जी
जब आप अखिल भारतीय सेवा में प्रवेश हुआ तो आने के बाद क्या आपको लगा कि ये वही सर्विस है जिसका सपना एक युवा देखता है या आर परशुराम साहब देखते थे, या फिर आने के बाद एक साल डेढ़ साल का समय बिताने के बाद लगा कुछ चैलेंजेस भी हैं जिनसे निपटना है, या बहुत कंफर्ट लगा?
नहीं, मुझे लगा आकर के लगा कि घर वापसी हो गई।
अरे वाह, हाँ
<laughs> इन द सेंस कि आ, मेरी पहली पोस्टिंग बस्तर में थी जब ट्रेनिंग के दौरान, और वहाँ लग वहाँ ज्वाइन करने के बाद कभी भी एक मिनट को नहीं लगा कि इसके अलावा मैंने कुछ और करना चाहिए मैंने, और लगा कि यहाँ पे काम बहुत है और अच्छा है।
जी जी।
और खैर मैं स्वयं व्यक्ति क्या सोचता है उस समय वह शायद बहुत महत्व इसलिए नहीं रखता क्योंकि उस समय शायद कम ही सोचता है, युवा होता है अपने काम में लगा रहता है। लेकिन बहुत साल बाद, बहुत साल बाद मैं समझता हूँ कि उसके लगभग सोलह सत्रह अठारह साल बाद यहीं भोपाल में कुछ नए अधिकारी जो इस सेवा में आए थे या उस समय, और अब तो वरिष्ठ अधिकारी हो गए हैं, उनके साथ इंटरेक्शन एक बार हुआ एकेडमी में। तब तत्काल डीजी साहब ने, शरद बिहार साहब ने बुलाया था, तो हम लोगों की बातचीत हो रही थी। तो कुछ अधिकारियों ने, वरिष्ठों ने कहा कि नहीं नहीं अब ये सरकारी नौकरियाँ करना बेकार है, आप लोगों को इसमें क्या मिलने वाला हमें तो समझ में नहीं आया।
ओहो,
तो मैंने उठ करके उसको अपोज़ किया और मैंने ये कहा कि नहीं, ये, ये निर्णय आप लोगों का बिल्कुल सही है और मान के चलिए कि अगर आप सही तरीके से इस काम को करें तो अगले 30-35 साल जितने साल भी आप सेवा करेंगे आपके लिए बहुत ही प्रोडक्टिव होगा और आपके लिए सेटिस्फाइंग भी होगा। और मान के चलिए कि अभी अपने यहाँ ऐसा कोई काम ख़त्म नहीं हुआ है हमारे देश में कि सरकारी नौकरियों को हम एक छोटी नज़र से देखें, और उनका अपना महत्व है, समाज में भी महत्व है, और हमारा रोल भी इसलिए, रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों बहुत अधिक हैं, और इसलिए आप लोगों को अपना स्पिरिट जो है बनाए रखना है।
बिल्कुल ठीक है जी।
और मैं समझता हूँ कि ये बात इसलिए मैं कुछ और साथियों से मैं टोटली डिसएग्री करता हूँ।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बस्तर आपकी पहली पोस्टिंग करीब करीब इकतालीस साल पहले, चालीस साल पहले, चार दशक पहले का बस्तर एक युवा आईएएस अधिकारी के मस्तिष्क में किस तरह से दर्ज हुआ जब आप बस्तर गए, वहाँ के आदिवासी जनजीवन, और वो शायद उस समय इतना ये नक्सल मेनिया भी शायद उतना इतना स्प्रेड आउट नहीं रहा होगा, आप किस तरह से वो बस्तर आपकी स्मृति में दर्ज है? क्योंकि हमने छत्तीसगढ़ में एक कार्यक्रम में बस्तर पर जो केंद्रित था उसमें हमने आपको सुना था। मैं जानना चाहूँगा वो बस्तर कैसा था?
जैसा आपने सही फरमाया, बस्तर में मैं दो बार रहा। पहले तो असिस्टेंट कलेक्टर रहा वहाँ पर साल भर और उसका ढाई से ढाई एक साल शायद मैं फिर कलेक्टर भी रहा बाद में, कुछ सालों बाद अस्सी के दशक में, लेटर हाफ ऑफ एटीज़ में। तो पहले जब पहुँचा था, उसके बाद मैं लौट के जब गया सात आठ साल बाद, और अब जब हम पिछले साल बस्तर ज़िले में मिले थे, आप भी उस कार्यक्रम में शामिल हुए थे, तो बहुत फ़र्क आया। लेकिन और इसलिए जो परिवर्तन आया है, जो बेहतरी हुई है, उसका आकलन तो होना चाहिए। लेकिन अगर हम अलगाव की स्थिति में कुछ लोग गए हैं, उसको भी देखें साथ में, तो फिर लगता है कि शायद जो किया गया है वो कम रहा। ऐसा तो नहीं है कि हम में कोई कमी नहीं रही हो और लोग नाराज़ हो गए हों। मतलब तो इसका मतलब है कि आत्मचिंतन की हमेशा जो नितांत आवश्यकता रही है और उसके आधार पर और अनुभवों के आधार पर जो वहाँ किया जाना था, शायद उसको करने में कमी रह गई। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कुछ भी काम नहीं हुए। आज जो हम बस्तर में देखते हैं, जिस तरह के खुशहाली लोगों के पास में है कंपैरेटिवली, वह उसमें और जो 1978 या सत उन्यासी में जो स्थिति थी उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। परंतु आबादी बढ़ गई, अपेक्षाएँ और भी ज़्यादा बढ़ गई और अपेक्षाओं को तो अंबार लग गया लोगों के मन में, और जो कि सही है ऐसा, क्योंकि दुनिया जिस तरह से सिमट रही है कम्युनिकेशन के माध्यम से और मीडिया के माध्यम से, उससे जो अवेयरनेस बढ़ रही है, तो साथ में जो अपेक्षा एक्सपेक्टेशंस बढ़ रही हैं, तो अगर हम उसकी तरफ समुचित ध्यान नहीं दें, और चुनौती तो नेतृत्व की ये है कि वो आगे की सोचे, बहुत आगे की उसे ही सोचना पड़ेगा, उसे ये इमेजिन करना पड़ता है ने, नेतृत्व को कि आज जो है वो अगले पाँच आठ साल बाद जो पिक्चर आने वाली है उसको आज वो इमेजिन करे, भले, भले जो भोग रहा है वो ना कर रहा हो, और वो अगर हम उसमें शायद कहीं कमी रह गई हम, इसलिए ये चीज़ें जो हैं और ये समस्याएं उत्पन्न हुई।
वो ना कर रहा। मैं कुछ व्यक्तिगत प्रश्नों की तरफ आपकी अनुमति से आना चाहूँगा। ईश्वर पर आपका विश्वास?
अडिग है।
अडिग।
<laughs> बिल्कुल है जी।
जी जी। ये जो एनर्जी, मैं फिर आपको उस सवाल की तरफ लेकर आता हूँ। क्या जैसे हमने सुना आपको लता मंगेशकर जी के गीत बहुत प्रिय हैं, जब आप चीफ सेक्रेटरी थे एक बार हमने बात की आपसे, तो आपने बहुत सहज रूप से, और मेरे लिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट अनुभव था कि एक मुख्य सचिव रैंक का ऑफिसर इतनी सहजता से ये बात कह रहा है, हंसते हुए इसी विनम्र मुस्कान के साथ कि हाँ मुझे लता मंगेशकर के गाने बहुत प्रिय हैं, मैं सुनता हूँ, उससे मैं और रिलैक्स होता हूँ, टेलीविज़न देखता हूँ, फिल्में देखता हूँ। ये जो एनर्जी क्या लगा आपको? मतलब मैं देखता हूँ कई लोग जीवन में बहुत परेशान हैं परशुराम साहब, वो आईएएस फ्रेटर्निटी से भी हैं, आईपीएस से भी हैं, दबाव हैं, प्रेशर हैं, पारिवारिक जीवन की चुनौतियां हैं, धन की चुनौतियां हैं, लेकिन आपको हमने देखा कि जैसे आप इन सब से थोड़ा थोड़ा क्या खासा ऊपर चलते रहे, अपनी पसंद को लेकर, अपनी प्रसन्नता को लेकर।
नहीं, मैं समझता हूँ कि कुछ अतिशयोक्ति हो जाएगी। परेशानियाँ अपनी जगह होती ही हैं। कोई भी जीवन, किसी का भी, किसी भी व्यक्ति का जीवन ऐसा नहीं हो सकता कि जिसमें उतार या चढ़ाव न हो। बल्कि उतार नहीं हो तो चढ़ाव कहाँ से आएगा?
क्या बात
तो उतार तो होते ही हैं। और दूसरा ये कि अगर चढ़ाव ही चढ़ाव है तो उससे मन में दम्भ और आ जाएगा, क्योंकि एरोगेंस आ जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि जो सृष्टि है उसकी रचना ही ऐसी हुई है कि चढ़ावों के साथ साथ कुछ न कुछ उतार आएँगे। लेकिन एक समिट भी है। हाँ। जैसे कि पहाड़ों में जब हम लोग जाते हैं, और मुझे पहाड़ों में या, यात्रा करना बहुत पसंद है, पहाड़ों में जब आप किसी भी ऊँची जगह पे जाते हैं, समझ लीजिए आप कोई नहीं, आप शिमले ही चले गए जो कि सात साढ़े सात हज़ार फुट ऊपर है समुद्र सतह से, तो जब आप अम्बाला से ऊपर बढ़ेंगे तो कई बार घाटियों में नीचे भी उतरेंगे और फिर ऊपर चढ़ेंगे। तो लेकिन यह ज़रूर है कि कि ज़्यादा चढ़ेंगे और कम उतरेंगे, फिर ज़्यादा चढ़ेंगे, फिर थोड़ा कम उतरेंगे और तब जाके पहुंचेंगे। तो मैं समझता हूँ जीवन भी एक तरह से ऐसा ही है। तो चुनौती यह है कि जब उतार हो तो उस समय एक जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना सेंस ऑफ फ्रस्ट्रेशन या डिस्पॉन्डेंसी, दोनों नहीं होनी चाहिए। और अगर वो सफल हो गया, अब वो कैसे सफल हो सकते हैं? वो मेरी मान्यता ये है कि वो आप अकेले ही जो लोग कर सकते हैं तो वो तो बहुत ही प्रबुद्ध हैं, बहुत पहुँचे हुए हैं, महात्मा हैं, ऐसे भी लोग हैं। और बाकी लोगों के लिए लेकिन जो सानिध्य होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। और वो सानिध्य कैसा है उसको बनाने में आपका भी अपना एक योगदान होता है और सामने वाले का भी होता है। तो उसमें फिर परिवार, परिवार के सदस्य, उसमें फिर दोस्त, उसमें फिर जो लोग हैं उनका भी प्रभाव रहता है और आप उन्हें प्रभावित कर रहे होते हैं। तो मैं समझता हूँ उसका लाभ मुझे मिला है। तो ये सवाल जो आपने किया ऊर्जा की भी बात की, मैं समझता हूँ ऊर्जा बनाए रखने में, चाहे वो फिजिकल हो या मेंटल हो, तो आप में वो विल, वो वो दृढ़ आकांक्षा कहाँ से पैदा होती है? वो सामने वालों को भी देख के होती है। तो आज मुझे तो अब लगता है, अभी मैं कल ही एकेडमी गया था, प्रशासन एकेडमी में, वहाँ पर जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के जो कोई नया बैच आया, उन अधिकारियों से, महिला पुरुष दोनों ही थे उसमें, ग्यारह, उनसे बात कर रहा था। तो मुझे वहाँ उन, उन्होंने जो कुछ मुझसे प्राप्त किया हो या नहीं किया हो वो तो एक उनसे ही पूछना पड़ेगा, लेकिन मैंने सोचा कि उनसे मुझे बहुत कुछ मिला, क्योंकि नई सोच और सारा डिस्कशन हमारा इस पे था, इस पे नहीं था कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, वो उस पर केंद्रित रहा कि वो क्या सुनना चाहेंगे और वो क्या कहना चाहते हैं। तो एक लिंक एस्टेब्लिश हुआ। मैं सोचता हूँ मैं बहुत कुछ सीख के मैं खुद भी आ गया। और, और आजकल का युवा तो बड़ा अवेयर है हमसे कहीं ज़्यादा। तो वो एक एनर्जी, तो मैं समझता हूँ एनर्जी जो पॉजिटिविटी है वो एक दूसरे के बीच में फ्लो करती है।
मुझे मुझे लगता है ये बहुत अच्छा मैसेज है परशुराम साहब का कि क्या आप दूसरों से सीखते हैं या अपनी खिड़की हमेशा के लिए बंद कर देते हैं और ये मानते हैं कि मैं ही दुनिया का सबसे समझदार आदमी हूँ। जैसी एक कहावत है कि कई बार व्यक्ति ये मानता है कि दुनिया में डेढ़ अकल है, एक उसके पास है और आधी पूरी दुनिया में तकसीम है। तो मत सोचिए ऐसा, दूसरों से सीखना ऊर्जा का भी कारण बनता है और आपके योग्यता के स्तर को भी बढ़ाता है।
आज से करीब करीब चार दशक पहले का समाज समाज की भी मैं बात कर रहा हूँ और प्रशासनिक ढांचे की भी बात कर रहा हूँ, तब और अब में आप कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन जो सकारात्मक भी हो सकते हैं, नकारात्मक भी हो सकते हैं, समाज में भी और प्रशासनिक ढांचे में भी, क्या देखते हैं आप?
समाज में तो बहुत बड़ा परिवर्तन है मेरे हिसाब से, और मैं सम, दूर न जाएँ हम तो हम अपने ही प्रदेश को लें, और तो नगरों का तो विकास अब तेज़ी से हो रहा है, आबादी बढ़ रही, ग्रामीण समाज में भी बहुत बड़ा परिवर्तन है। ट्राइबल एरियाज़ में जिनकी बात हम अभी कर रहे थे वहाँ भी बहुत बड़ा परिवर्तन है। अब सबसे बड़ी बात जो समाज में देखने को आई है, जो कि पॉजिटिव है, वो ये है कि परिवर्तन से लोग विमुख नहीं होना चाहते, परिवर्तन को अपनाना चाहते हैं, मतलब विलिंगनेस है। और क्योंकि एस्पिरेशन जिसको कहते हैं हम लोग, वो बहुत बढ़ गई हैं लोगों के मन में, और वो एक दूसरे शिक्षा उसको पोषित कर रही है, अवेयरनेस उसको पोषित कर रही है, मीडिया को में जो एक्सेस बढ़ गया हमारा, चाहे सोशल मीडिया हो आज या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, या क्योंकि लिटरेसी बढ़ गई है इसलिए पढ़ने की क्षमता बढ़ गई हो, एजुकेशन बढ़ गया है, तो एस्पिरेशंस भी बहुत बढ़ गए हैं। तो ये समाज में आज लोग एस्पायर बहुत कर रहे हैं और वो सबसे बड़ी चुनौती है उनके लिए भी, सरकारों के लिए भी और समाज के लिए भी, जो कि शायद पहले आ, कम था। आ, मुझे जिस बस्तर की आप बात कर रहे हैं उसकी, या सीधी सतना जैसे और ज़िलों में भी मैं कलेक्टर रहा हूँ, बस्तर में जब हम आज से 40 साल पहले जाते थे तो गांव में जाते थे तो लोग, आदिवासी लोग सरकारी जीप दे के भाग जाते थे, उन्हें इंटरेक्शन करने की इच्छा नहीं थी, उन्हें पता नहीं क्यों आ गए ये लोग। आज उल्टा है, अब तो भीड़ लगती है।
अब भीड़
हाँ, अब लेकिन अब उसको कैसे चैनलाइज किया जाए, चुनौती यह है कि चैनलाइज कैसे हो ये एनर्जी लोगों की, और संख्या हमारी बहुत बड़ी है। तो एक तो ये बात हुई, और दूसरी बात आपने पूछा था कि प्रशा प्रशासनिक ढांचा, इस बारे में तो थोड़ा सा हमें आत्मचिंतन हमेशा ही करना होगा। प्रशासनों के लिए बड़ी चुनौती है, हमेशा रही है और अब और भी ज़्यादा है, कि अब मुझे लगता है कि समाज आगे भाग रहा है और प्रशासन पीछे पीछे दौड़ रहा है।
क्या बात है, वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
क्योंकि हमारे लिए एक प्रॉब्लम क्या है कि हम जो कर रहे हैं वो भी करें और आगे की भी सोचें। प्रशासन और राजनीतिक, राजनीति भी, राजनीति नहीं बट देखिए राजनीतिक, राजनीति जो राजनेता हैं हमारे, क्योंकि प्रशासन के लीडर अंततः वही हैं, पॉलिटिकल पार्टीज के जो नेता होते हैं वही सत्ता में आते हैं और हमारे लीडर वो एक्चुअली हैं। उनके लिए हमसे भी बड़ी चुनौती है कि समाज जिस तरह से आगे भाग रहा है वो उनके नेतृत्व देने के लिए उनसे आगे कैसे रहें। तो ये ऐसा पहले शायद अगर था तो कम था, अब बहुत ज़्यादा है, और उसके लिए रिस्पॉन्स कैसे हो, यही सोल्यूशन अब ढूंढने में लगे हैं लोग।
अब बहुत ज़्यादा हो गया। जी जी। परिवार में फिर एक निजी जीवन के आपके प्रश्न की तरफ आता हूँ। जीवन की एक बहुत महत्वपूर्ण कड़ी होती है अर्धांगिनी, पत्नी, जीवन साथी।
एक आईएएस अधिकारी के नाते बड़ा टफ जॉब होता है। हालाँकि मुझे लगता है कि आप एक बहुत अच्छे जीवन साथी के तौर पर भी नज़र
अब ये तो मेरी पत्नी बताएगी, मैं क्या बताऊँगा।
<laughs> जी तो क्या उनका किस तरह का क्या वो भी सेवा में रही या वो गृहिणी रही हाउसवाइफ रही?
नहीं, मेरी पत्नी आई थिंक जो आप कह रहे थे, मैं शायद उतना अच्छा आदमी नहीं हूँ जितना लगता हूँ। <laughs> उन्होंने she has sacrifice lot कि मेरा करियर आगे चले, इसके लिए शायद उसने अपने करियर, अपने कोई भी एम्बिशंस को काफ़ी पोस्टपोन करके रखा और शायद बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो नहीं भी कर पाई होंगी। और लेकिन उन्होंने मेरा साथ हमेशा दिया और आप कुछ सीमित रूप से कुछ काम भी करती हैं वो, आप जो उनको पसंद है।
लेकिन आपकी सेवा के दौरान उन्होंने सेक्रीफाइस किया।
हाँ बिल्कुल, काफ़ी कुछ किया और थोड़ा बाद में शुरू भी काम किया, लेकिन स्वैच्छिक काम ज़्यादा रहा, किसी एम्प्लॉयमेंट में नहीं गई वो। जबकि मैं समझता हूँ कि बहुत ही उतनी इंटेलिजेंट है जितनी मैं हूँ, हो सकता मुझसे ज़्यादा भी इंटेलिजेंट हो। मैं तो यहीं अपना, जैसा मैं कहता हूँ ना, लोकल में पढ़ा हुआ आदमी हूँ, <laughs> छतरपुर छतरपुर पिपरिया भोपाल वगैरह का। वो बम्बई से पढ़ी हुई लड़की, बम्बई में पढ़ी वाली लड़की हैं और बम्बई यूनिवर्सिटी में भी अच्छे उन्होंने उपलब्धियाँ हासिल की थी शैक्षणिक।
क्या बात है, क्या बात।
उसका साथ मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट रहा और हमेशा रहा, तो और कंटिन्यूसली रहा। और मैं समझता हूँ कि जिसको हम लोग कहते हैं ना कि सबसे अच्छा फ्रेंड और गाइड कौन हो सकता है ज़िंदगी में, तो उस रोल को उन्होंने बखूबी निभाया है।
सर आपसे एक चीज़ मैं सीखूँगा। अभी जब आप बात कर रहे थे उनके बारे में तो मुझे ऐसा लग रहा था कि आप 25 साल के आर परशुराम हैं। <laughs> आपने जिस तरह उनको याद किया, मुझे लगता है ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये ये सेंस ऑफ बिलोंगिंग जो है, आप अपने जीवन साथी जिससे आप प्यार करते हैं, ये अद्भुत है सर। मतलब मैं उनको भी बहुत धन्यवाद करता हूँ और प्रणाम करता हूँ कि उन्होंने इतना अद्भुत जीवन आपके साथ और आपको जिस तरह का सपोर्ट दिया। बच्चों की अगर मैं बात करूँ तो क्या उनके मन में इस सेवा को चुनने का विकल्प रहा?
आ, आ, मेरे हम दोनों के एक ही बच्चा है, एक ही लड़का है। नहीं, उसके मन में सरकारी नौकरी में आने की इच्छा कदापि नहीं थी, कतई नहीं थी।
अच्छा नहीं
<laughs> और हमने कहा बिल्कुल ठीक है, और वो वो आपकी दुनिया में है, ये मीडिया वर्ल्ड में है, तो और उसकी इच्छा के अनुसार है वो।
बिल्कुल ठीक है जी। अरे वाह वाह,
तो इसलिए कभी भी हम दोनों ने, हमने ये कहा कि जो भी करना है तुम्हें अच्छी तरह से करना है और ईमानदारी से करना है। और ईमानदारी मतलब दोनों तरह की ईमानदारियाँ होनी चाहिए, इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी भी होनी चाहिए और जिसको हम लोग आजकल ईमानदारी कहते हैं पैसे के मामले की, दोनों होना चाहिए, लेकिन इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी भी होनी चाहिए। और संघर्ष लेकिन बहुत होगा उसमें।
बिल्कुल ज़रूरी है सर।
और ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में नौकरी कर लेना, जैसे हम जैसे लोग हैं,
आप इस, इस आपने बड़ा अच्छा शब्द एक प्रयोग किया, बौद्धिक ईमानदारी, इसको आप किस तरह से डिफाइन करेंगे?
बौद्धिक ईमानदारी जो है वो इस तरह से है कि जो आप कहते हैं और जो आप करते हैं उसके साथ में आपका कंफर्ट लेवल सौ फीसदी होना चाहिए।
आहा, क्या बात है सर।
और आज नहीं जब आप कर रहे हैं, तब भी जब कि आप ये नहीं कर रहे होते हैं, बाद में रिफ्लेक्शन में भी। और जैसा कि मैं अभी कहीं कुछ दिन पहले पढ़ रहा था कि ईमानदारी तो वो है कि कोई काम आप उसी तरह से करें चाहे कोई देख रहा हो या नहीं देख रहा हो।
क्या बात है, क्या बात है।
कई बार तो हम लोग इसलिए करते हैं कि कोई देख रहा है, हाँ, लेकिन वो ईमानदारी नहीं है, हाँ।
कोई देख रहा है, कोई देख रहा है,
वो ईमानदारी नहीं है। हो सकता है इसका मतलब है कि वो नहीं देख रहा होगा तो आप गड़बड़ करने की कम से कम सोच आपके मन में आएगी, इंक्लाइन होते हैं।
गड़बड़ करेंगे, इंक्लाइन हो सकते हैं, सोच सकते हैं।
तो इसलिए ईमानदारी तो वो है कि जो कोई देख रहा हो या ना देख रहा हो। और फिर जैसा आपने मुझसे पूछा कि ईश्वर में विश्वास है कि नहीं है, तो मैंने कहा है, वो तो देख ही रहा है। <laughs> मतलब you can't escape that, isn't it.
क्या बहुत खूबसूरत बात है सर। बहुत आखिरी सवाल की तरफ मैं आपको लेकर आ रहा हूँ। ज़िंदगी बहुत अच्छे से आपने जी है, पूरा सेटिस्फेक्शन है, अभी भी करीब करीब ढाई साल के आसपास बाईस महीने का कार्यकाल है, यहाँ भी बहुत बढ़िया काम आपका रहा है। और आगे जीवन को आप कैसा देखते हैं, आ, किस तरह से और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मन में बची हों जिनको करना हो, क्योंकि अभी तक बहुत व्यस्त जीवन रहा है आपका।
आपका कहना सही है। अब इस स्थिति में पहुँचे हैं अपनी ज़िंदगी के इस मुकाम पे कि लगता है कि क्या क्या ज़रूरी है कि हमेशा सोचा ही जाए कि आगे बहुत क्या करना है। <laughs> तो why not take things as they come, जिसको कहते हैं ना, बिल्कुल।
या, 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 जैसा गीता कहती है।
तो अब शायद उस जीवन की उस अवस्था में पहुँच रहे हैं कि लगता है कि अब हम हमारी तरफ से चुनौतियाँ नहीं है किसी को हम कहें कि हम ये करना चाहते हैं, लेकिन कोई चीज़ सामने आएगी तो हम उसके साथ कैसे डील करें करें वो एक बड़ा अच्छा हो और एक अच्छी पोजीशन है ज़िंदगी में। क्योंकि मैं मेरी मान्यता ये है कि हमें हम जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं, चाहे अभी आपका मन, आप मुझे बाईस का कह के मुझे शर्मिंदा भी कर रहे हैं,
नहीं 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 सर, ये मेरे हृदय के बिल्कुल अंदर से है ये बात।
लेकिन सच बात तो ये है कि हम जब बाईस साल के थे उस समय बहुत कम लोग थे, आज देश में बहुत ज़्यादा लोग हैं उससे, तो स्पेस तो सबके लिए है। तो हम जो आगे बढ़ रहे हैं हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए और इन जगहों पर और लोगों को आना ही है।
जी,
ये केवल पोस्टिंग्स एंड उसमें नहीं है, ये जीवन के हर हर मुकाम पर है ये और हर आयाम में है।
मकाम पर।
इसलिए अब आगे मैं सोचता हूँ कि जब इस काम को ख़त्म कर लूँगा तो एक उन्मुखता रहेगी और फिर जैसे चीज़ें आएंगी वैसे करेंगे, कोई बाध्यताएं नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर कोई सकारात्मक कार्य करने का मौका मिले तो ज़रूर करेंगे, न मिलेगा तो ढूंढेंगे उसे।
क्या बात है, क्या बात है। मैं बहुत शुभकामनाएं देता हूँ परशुराम जी। और ये बातचीत जैसा आपसे इसके पहले हमने जब भी चर्चा की है, जैसा आप कहते हैं कि आप सीखते हैं लोगों से, हम सीखते हैं आपसे। हमें अच्छा लगता है कि आप इतनी एनर्जी से सिस्टम को लेकर और अपनी मर्यादा के भीतर, क्योंकि आप एक ज़िम्मेदार पद पर हैं, लेकिन आप सच को कभी कहने से पीछे नहीं हटते हैं, जो भी मर्यादा है उसके भीतर। मैं बहुत शुभकामनाएं आपको देता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने यहाँ आने का मुझे मौका दिया।
Thank you sir, thank you, thank you.
I am so grateful, thank you so much.
ये थे आर परशुराम, मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त। Afsarnama में इतना ही। अगली बार एक और अफसर के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।